हमारी मेहनत को सफल कीजिए, मार्केट गुरू को सस्क्राइब कीजिए, हमारी मोटिवेशन के लिए हमें लाइक दीजिए और आपको आने वाले समय में ऐसे ही वीडियो मिलते रहे इसलिए नोटिफिकेशन बेल को दबा दें जिससे आपका पैसा बढ़ता रहा है और इसे अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे शेयर करना ना भूलें जिससे औरों का भी फायदा हो सके ठैंक्स नमस्कार मेरा मेरा के सिंग और आप देख रहे हैं मार्केट गूरू मार्केट गूरू की इस वीडियो में अच्गर कर रहा है उसका नाम है फेडरल बैंक ये शेयर जो है मुझे काफी अच्छे लगता और ये मुझे लगता है कि आने वाले समय में ये शेयर आपको बहु इस शेर को ज़रूर खरी देगा इस video में इस से जुड़ी इसके result के बारे में और इसके company के कुछ प्रांज कुछ कॉंस कॉंस के बारे में बात करोंगा और end में इस video के end में मैं इसके सब्सक्राइब करते हैं सबसे पहली बात अगर मैं बात करो तो कंपनी जो है एक बैंकिंग सेक्टर में कंपनी है और कंपनी के पास खुद के ब्रांची जो है वह 1263 ब्रांच को ऑपरेशन करती है और इसके एंडिया में मैं अपने हर्दासर से कहना आए चाहोंगा यह कंपनी जो गुरोथ है यह कंपनी यह मुझे काफी अच्छी लग रहा है और यह शेर कपचास रुप्य सिर्फ 2-3 उपर चरॉत जो मुझे मुझे मौका देता है मघानी समय में assumed इसके जो सबसे पहली बात इसके जो प्रॉंस है इस कंपनी के जो गुड अच्छाईयां है उन में सबसे बड़ी बात तो है कंपनी का मार्केट कैप कंपनी का मार्केट कैप जो है वह 10,487 करोड़ का है जो काफी छोटा है as compared to इसके प्रॉफिट से अगर मैं इसकी बात करू जो करेंट मार्केट प्राइज 52.60 से काफी जाधा है मैं आप से कहना चाहूंगा यह कंपनी अपने बिक वैल्यू से काफी नीचे ट्रेड हो रहा है मैं आपने आप हर दस्ते से कहना चाहूंगा कि अगर आपको 52 रूपी पर यह शेर महंगा लग रहा है तो मैं आगे में इसके levels बताऊंगा जहां पर आप नीचे में एक्डुप कर सकते हैं हो अश्ताइस कमपनी का profit growth हो भी तीन साले की प्लत ग्लॉक किया ह hist कमपनी अैसे इसे ministers आनेवाले वाल क्लक कर पाईगी तो यह कंपनी जो है यहां से मल्टीयर बनने के लिए पूरी तरह से तयार है मैं अपने हर दर्श से करना चाहूंगा कि इस इसके जो प्रॉंस है मतलब की अच्छाइयां उसमें से एक और अच्छा यह है कि कंपनी ने अभी तक माइनस 39% का रिटन दिया है जो हमार बैंकिंग सेक्टर अगले अगले साल तक भी अच्छा परफॉर्म नहीं करेंगे मुझे लगता है मुझे लगता है कि आने वाले छे से नौ महीने में इनका ड़न अराण होगा और यह शेर जो है वह काफी अच्छा परफॉर्म जरूर करेंगे और आप बोल सकते हो कि बहुत बुरी तरह से मार्केट को और परफॉर्म करता हुआ दिखाई देगा मैं आपसे कहना चाहूंगा कोकि यह कंपनी ने माइनस 39 परसेंट का रिटन दिया है यह एक अपरचुनिटी देता है हम जैसे इन्वेश्टर को कि हमें इस शेर को ज़रूर खरी लिना चाहिए और अगर मैं इसकी बात करूँ तो इसके जो रिजल्ट आये थे वह भी काफी अच्छे थे आपको जैसे कि मैं बता दूँ यह कोवीट से जुड़ा क्वाटर था और इसकी वजह से कंपनी ने जो जो जून में रेवेन्यू क्लॉक किये वो क्लॉक किये 3572 करूर के जो कि पिछले क्वाटर की बात करूं मार्च वाले उससे अगर मैं बात करूं तो कंपनी ने क्वाटर और यह जो पिछले कॉटर में कंपनी की ग्रोध थी वह 3544 करोड की थी जो 0.8% इंक्रीज है क्वाटर और जैसे कि मैं आप बता दूँ यह कोवीट से जुड़ा हुआ पिर भी company ने अपने sales को on quarter and quarter और year on year basis अपने sales को बढ़ाया है जो मुझे काफी ज्यादा प्रभावित कर गया अगर मैं इसके profit net profit की बात करूं तो net profit में भी ये company कंपनी ने काफी अच्छा काम किया है इस company ने इस quarter में 410 करोड का net profit किया है जो पिछले साल पिछले साल इस quarter में 374 करोड का था जो increase है 9.6% का मैं आपको कहूंगा 9.6% का increase year on year यह शेयर जो है काफी अच्छा कर रहा है और मुझे लगता है कि अगर इस समय में भी company ने पिछले साल के इसी quarter को और परफॉर्म किया है तो मुझे लगता है कि आने वाला समय में यह शेयर भी अपना इसके जो रेट्स हैं उसमें भी यह चीज जरूर दर्शाएगी और अगर मैं बात करूं इसका पिछले पिछले quarter से अगर इसके sales profit की बात करो तो यह 329 करोड था जो quarter and quarter increase at 24.6% का जो बहुत ही अच्छा माना जाएगा इस company की balance sheet में slow down नहीं है यह company की balance sheet में सबसे अची बात मुझे यहीं लगी कि यह company कविड एरा में भी slow down करती हुई नहीं दिखा देरी और इसकी सबसेची बात अगर आप बैंक के sector के company की बात करते हो तो उसमें आपको gross NPA और net NPA ज़रूर देख लना चाहिए तो मैं अगर आपको इसकी gross NPA की बात करूं तो इस company का जो gross NPA है वो 2.94 परसेंट है इस quarter का जो पिछले साल इसी quarter में 2.98 परसेंट का था जो जिसमें गिरावाट है 0.04 परसेंट की जो फिर से एक बहुत अच्छी बात है पर अगर मैं पिछले quarter से इसकी तुलना करूं तो जो gross NPA है उसमें थोड़ी सी बढ़ोतरी हुई धोती हुई दिखाए दिया है पिछले quarter में इस company का जो gross NPA था वो 2.82 परसेंट का था जो increase है 0.12 परसेंट का company का जो gross NPA है वो बढ़ता हुआ दिखाए दिया है इस quarter में और अगर मैं इसके net NPA की बात करूं तो net NPA में बहुत जबरदस्त अच्छी तरह से बहुत अच्छा इजाफा हुआ है इसका जो net NPA है 1.23 परसेंट का है जो पिछले साल इसी quarter में 1.50 का था जो मैं आपको बता जो net NPA में गिरावट है 0.27 परसेंट की मतलग की company ने काफ़ी अच्छा performance किया है on on net net non performing assets के तरफ और अगर मैं इसकी इसका तुलना पिछले quarter से करो तो 1.32 परसेंट है जिसमें भी जिससे भी 0.18 परसेंट गिरा है net net non performing assets NPA जो गिरा है 0.18 परसेंट जो फिर से एक banking company के लिए काफी अच्छा है और मैं आप से कहना चाहूंगा ये company जो है आने वाले समय में बहुत बहतरीन return जरूर देगी और ये जो main reason थे इसकी वज़े से जो मैं आपको बोल रहा हूं इस company के sales increase हो रही है profit increase हो रहा है net NPA जो है वो काबू में हैं और क्या चाहिए आपको किसी भी banking company में निवेश करने के लिए और मैं आप से कहना चाहूंगा कि आप इसमें अगर ये share आने वाले समय में नीचे जाता है तो जरूर खड़ी दिएगा अपने बैल अपने portfolio में ये share को जरूर एंट्री दिएगा आने वाले समय में ये share आपको माला माल कर सकता है जैसे कि मैं अपने हर वीडियो में आपको अपने technical levels के बारे में बताता हूं तो चलिए उसे भी जान लेते हैं तो सबसे पहली बात ये share bullish कब हो जाएगा ये share bullish तब हो जाएगा जब ये share 56 को पार करेगा अगर ये share 56 को पार नहीं करता तो मैं आपको कहना चाहूंगा कि ये share जो है नीचे में आएगा 47 पर जब ये share नीचे में 47 पर आए और अगर आपकी position है इस share में तो आप उपर में 56 के levels को ध्यान में रखिए अगर ये नहीं तोड़ता है तो आप से बेज दीजिए और अगर ये 56 को तोड़ता है तो ये उपर में बहुत सारे levels बढ़ाएगा पर अगर ही नीचे 47 आता है तो आप इसमें stop loss लगाए 43 रूपीज का 43 रूपीज का इसमें stop loss लगाए उपर में ये share आने वाले दिनों में मैं आपको कहना चाहूंगा आने वा अगर ये चाहूंगा ये शेयर जो है वह काफी जादा अच्छा है ये शेयर आने वाले अटरा सो चौबिस महीने में आपको इतने बड़े टार्गेट मतलब की 110 का टार्गेट्स आपको आता हुआ दिखाई से दे सकता है मैं अपने हर दास से कहना चाहूंगा अगर ये 36 महीने तक इस शेयर में रहते हैं तो जो मेरा टार्गेट होगा इस शेयर में वो होगा 200 रुपे का ये शेयर अगले 36 से 42 महीने में 200 रुपे तक के टार्गेट को अच्छीव कर सकता है इसकी बैलेंशीट देखने के बाद इस शेयर के हर चीज बहुत अच्छी तर से आने वाले समय में एक बड़ा बैंक बनने का मैं अपने हर दससे करना चाहूंगा कि अगर आप जादा नहीं खरीच सकते तो आप इस शेयर में पांसो की हजार की महीने महीने एस आई पी जरूर कर लें और इसमें कम से कम आप पांस से दस साल रुकें इस शेयर का जो में में फायदा आएगा वो आएगा तीन से पांस सालों में और यह शेयर आपको मल्टी येर मल्टी बैगर बनता हुआ दिखाई देगा अगर आपको फेडरल बैंक से जुड़ी जा लात रहता हूँ तो मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में एक नए शेयर के साथ तो आज के लिए बस इतना ही बाइए